जय हिंद दोस्तों, स्वागत है HP General Knowledge 53 की इस वीडियो लेक्चर में। तो आज हम डिस्कस करेंगे agro climate zone of Himachal Pradesh. Himachal Pradesh का agro climatic Zone हम डिस्कस करेंगे, जिससे परीक्षा में हर बार जो है काफ़ी प्रश्न जो है पूछे जा रहे हैं। हर बार परीक्षा में यहाँ से प्रश्न बनता ही बनता है। हाल ही में एच एस 2020 में भी यहाँ से प्रश्न पूछा गया था और स्टूडेंट्स की काफ़ी डिमांड थी कि हम इस पर जो है एक आसान सी वीडियो लेकर आएँ ताकि उनको समझने में जो है वो आसानी हो। तो आज हम जो है agro climatic zone Himachal Pradesh का डिस्कस करेंगे। उसको डिस्कस करने से पहले हम हिमाचल प्रदेश की भौगोलिक स्थिति आपको बता दें। तो हिमाचल प्रदेश के उत्तर में जो है जम्मू कश्मीर, उत्तर पूर्व की बात करें तो उत्तर पूर्व में यहाँ पर ये तिब्बत है और दक्षिण पूर्व में यहाँ पर उत्तराखंड है और दक्षिण में इसके हरियाणा है और पश्चिम में जो है यहाँ पर पंजाब है। और इसकी ऊंचाई जो है 350 मीटर से लगभग 7026 मीटर तक है और इसकी सामान्य ऊंचाई जो है पश्चिम से पूर्व की तरफ जो है वो बढ़ती जाती है हिमाचल प्रदेश की। तो ये तो होगी हिमाचल प्रदेश की सामान्य भौगोलिक स्थिति। तो अब जानते हैं हिमाचल प्रदेश की एग्रो क्लाइमेटिक स्थिति। तो इसको एग्रो क्लाइमेटिक के आधार पर चार भागों में हम बांट सकते हैं, जिसमें हमने बांटा है पहले में कोल्ड ड्राई जोन, जिसको ड्राई टेम्परेट जोन कहा जाता है, इसको हिंदी में बोला जाता है शुष्क समशीतोष्ण। दूसरा है high hill zone. High hill zone that is humid sub temperate zone, इसको नम उप, उप समशीतोष्ण कहा जाता है। और mid hill zone है उसको wet sub temperate zone कहा जाता है, गीले उप समशीतोष्ण कहा जाता है। उसके बाद है shivalik hill zone, जिसको कहा जाता है Sub humid sub tropical zone, और उसका जो हिंदी में नाम है वो है उपनम उष्ण कटिबंधीय। बात करें इसके डायग्राम की, तो यहाँ पर जो है, जो ये वाला नीले कलर का आप देख रहे हैं, ये सारा ही जो है वो है शुष्क समशीतोष्ण, यानी कि ये ड्राई टेम्परेट जोन है। बात करें रेड कलर की, तो रेड कलर में जितना भी एरिया आपका आता है वो आता है नम उप समशीतोष्ण में, यानी कि Humid sub temperate zone में ये आता है। उसके बाद जो बात करें ग्रीन कलर की, तो ग्रीन कलर में जो है वो है गीले उप समशीतोष्ण क्षेत्र आते हैं, wet sub temperate zone इसमें आता है। इसके बाद इसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। और येलो कलर में जो है वो है सब Humid सब ट्रॉपिकल, यानी कि उपनम उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र जो है वो येलो कलर से दर्शाया गया है। अब सबसे पहले जो हम डिस्कस करेंगे वो डिस्कस करेंगे हम कोल्ड ड्राई जोन या फिर ड्राई टेम्परेट जोन। हिंदी में बात करें तो शुष्क समशीतोष्ण को हम डिस्कस करने जा रहे हैं। ड्राई टेम्परेट जोन में जो है समुद्र तल से 2200 मीटर की अधिक ऊंचाई वाले क्षेत्र हैं, वो सारे के सारे जो हैं ड्राई टेम्परेट जोन में आते हैं। और ये जोन जो है आठ परसेंट जियोग्राफिकल एरिया और दो परसेंट कल्टिवेटेड एरिया हिमाचल प्रदेश का ऑक्यूपाई करता है। और मुख्य फसलों की इसकी बात करें तो wheat, barley, pseudo cereal, buckwheat, amaranthus etcetera जो है यहाँ की जो मुख्य फसलें हैं। और ये जोन जो है शूटेड है प्रोडक्शन ऑफ क्वालिटी सीड्स के लिए। इंपॉर्टेंट जो है यहाँ पर याद रखने के लिए कि इसमें कौन-कौन से क्षेत्र आते हैं। यहाँ से काफ़ी बार परीक्षा में प्रश्न पूछा जाता है कि ड्राई टेम्परेट जोन में कौन-कौन से जो है वो क्षेत्र आते हैं। तो लाहौल स्पीति, किन्नौर और जिला चंबा की पांगी तहसील का जो क्षेत्र है वो ड्राई टेम्परेट जोन में आता है। तो यहाँ पर देखते हैं तो जिला चंबा का जो ऊपरी क्षेत्र है यानी कि ये तहसील पांगी है, पांगी का जो सारा क्षेत्र है वो ड्राई टेम्परेट जोन में आता है। और लाहौल स्पीति सारे का सारा ही जो है वो ड्राई टेम्परेट जोन में है। किन्नौर भी सारे का सारा ही जो है वो ड्राई टेम्परेट जोन में आता है। दूसरे नंबर पर डिस्कस करते हैं high hill zone यानी कि ह्यूमिड सब टेम्परेट जोन जिसे नम उप समशीतोष्ण कहा जाता है। इसमें जो एरिया है तो 1800 मीटर से लेकर 2200 मीटर तक की हाइट वाले क्षेत्र जो हैं इसमें आ जाते हैं। और इसमें जो ह्यूमिड टेम्परेट क्लाइमेट है और ये काफ़ी अच्छे पास्चर हैं, यहाँ पर एल्पाइन के पास्चर आपको देखने को मिल जाएंगे। और ये ऑक्यूपाई करता है 35% जियोग्राफिकल एरिया हिमाचल प्रदेश का और 21% जो है वो कल्टीवेटेड एरिया जो है इसमें ह्यूमिड सब टेम्परेट जोन में आता है। मेन क्रॉप की इसमें बात करें तो वीट, वेरली वेरली है, लेसर मिलेट्स हैं, मेज और पोटैटो जो हैं इसमें इनकी मेन क्रॉप है। और this zone have good pasture and meadow, यहाँ पर काफ़ी अच्छे चरागाह और मेडोज आपको देखने को मिल जाएंगे। तो इम्पोर्टेंट जो याद रखने वाली बात है तो यहाँ पर जो है कि कौन कौन सा एरिया इसमें आता है, तो शिमला, कुल्लू, हिमाचल प्रदेश के जिला मंडी और कांगड़ा का जो आउटर पार्ट है वो इसमें आपको देखने को मिल जाएंगे, वो यहाँ पर ह्यूमिड सब टेम्परेट जोन में आते हैं। तो ये जितना भी रेड कलर वाला एरिया है आपको दिख रहा है ये सभी का सभी ह्यूमिड सब टेम्परेट जोन में आता है। तो यहाँ पर जो शिमला है, कुल्लू है और मंडी के आउटर पार्ट ऊपरी जो इलाके हैं वो और जिला कांगड़ा के ऊपरी इलाके जैसे कि छोटा बंगाल और बड़ा बंगाल जो है वो यहाँ पर ह्यूमिड सब टेम्परेट जोन में आता है। अब देखते हैं mid hill zone, wet sub temperate zone यानी कि गीले उप समशीतोष्ण क्षेत्र के बारे में अब हम डिस्कस करेंगे। तो ये जोन जो है वो 600 मीटर से लेकर 1800 मीटर तक की ऊंचाई वाले क्षेत्र का जोन है। जितने भी समुद्र तल से 600 मीटर से लेकर 1800 मीटर तक के क्षेत्र हैं वो वेट सब टेम्परेट जोन में आते हैं। और यहाँ पर जो माइल्ड टेम्परेट है, क्लाइमेट जो है यहाँ का माइल्ड टेम्परेट है और ये ऑक्यूपाई करता है 32% जियोग्राफिकल एरिया और 37% कल्टीवेटेड एरिया हिमाचल प्रदेश का ये ऑक्यूपाई करता है। यह जोन जो है वेट सब टेम्परेट ऑक्यूपाई करता है। तो इस जोन में जो कल्टीवेशन जो कैश क्रॉप है उनको उगाने की काफ़ी अच्छी है। ऑफ सीजन की वेजिटेबल आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। यहाँ काफ़ी मात्रा में ऑफ सीजन की जो सब्जी हैं, कैश क्रॉप्स हैं, वो उगाई जाती हैं। मेजर क्रॉप की बात करें तो यहाँ पर wheat, maize, barley, black gram, beans और धान इत्यादि जो हैं यहाँ पर उगाए जाते हैं। याद रखने वाली जो इम्पोर्टेंट बात है कि इसमें कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट आते हैं, तो इसमें आता है मंडी, सिरमौर, कांगड़ा, कांगड़ा का अपर एरिया, शिमला यहाँ पर आता है। यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे तो कांगड़ा का अपर एरिया जो कि आपको ग्रीन कलर में सारा दिख रहा है, ये जैसे कि पालमपुर, धर्मशाला इत्यादि जो भी है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। ये सारा का सारा वेट सब टेम्परेट जोन में आता है। और मंडी का क्षेत्र जो कि इसमें आता है और सिरमौर के ऊपरी क्षेत्र इसमें आते हैं। बिलासपुर की कुछ ऊंची चोटियां जो हैं वो भी वेट सब टेम्परेट जोन में आती हैं। अब देखते हैं अगला जो ऑप्शन है हमारा, तो अगला जो है वो है shivalik hill zone. तो shivalik hill zone को जो है वो Sub humid sub tropical zone के नाम से जाना जाता है, यानी कि उपनम उष्ण कटिबंधी के नाम से इसको जाना जाता है। तो इस जोन में जो है 350 से लेकर 650 मीटर तक की समुद्र तल से ऊंचाई वाले क्षेत्र जो हैं वो sub humid sub tropical zone में आते हैं और ये ऑक्यूपाई करता है 35% जियोग्राफिकल एरिया हिमाचल प्रदेश का और 40% कल्टीवेटेड एरिया हिमाचल प्रदेश का जो है वो इसी क्षेत्र में आता है। इस जोन की जो मेजर क्रॉप है वो है sugar cane, mustard, potato, vegetable etcetera जो हैं यहाँ की मुख्य क्रॉप फसलें हैं। इंपॉर्टेंट बात करें तो यहाँ पर जो मेजर डिस्ट्रिक्ट इसमें आते हैं तो वो आते हैं जिला कांगड़ा का इंदौरा, ऊना, हमीरपुर, पांवटा साहिब जो भी है वो इसी में आता है। तो यहाँ पर जो बात करने हैं हम Sub humid sub tropical zone की, तो यहाँ पर जितना भी क्षेत्र है पांवटा साहिब जो है वो इसमें आता है, सोलन आता है इसमें, बिलासपुर आता है, हमीरपुर आता है, ऊना आता है और कांगड़ा का जो इंदौरा इत्यादि क्षेत्र हैं, जो निचले क्षेत्र हैं जिला कांगड़ा के, वो सारे के सारे इसमें आते हैं। तो दोस्तों ये प्रश्न जो था हाल ही में एच एस 2020 में पूछा गया था कि जो पालमपुर, धर्मशाला, जोगिंदर नगर हिमाचल प्रदेश में किस जोन में आते हैं, तो ऑप्शन दिए हैं Humid sub tropical zone में, सब टेम्परेट जोन में, Sub humid tropical zone में, wet sub temperate zone में। तो आपको जो है इसका आंसर हमें बताना है कि यह कौन से जोन में आते हैं। हमें कमेंट सेक्शन में इसका आंसर जरूर लिखें और आपको वीडियो अच्छी लगी तो हमें ये भी कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।